हलो फ्रेंट्स, वेलकम तो मैं चनल, आज मैं आपके लिए लेकर रही हूँ, क्लास 2 का EVS का चाक्टर फूड फ्रेंट्स, फूड में हमें बचों को इस समय बेसिक चीजें बतानी हैं, कि फूड की इंपोर्टेंस क्या है हमारी लाइफ में, फूड हमारे लिए क्यों जरूरी है, अगर अगर हम फूड नहीं खाते हैं, तो हम बिमार पढ़ सकते हैं, हमें ये सब चीजें बचों को बता नहीं रह सकते हैं, food is essential for us to live, food हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, जीने के लिए, we can't live without food, हम food के बिना नहीं जी सकते हैं, नहीं रह सकते हैं, food gives us energy to work and play, food हमें क्या देता है, energy देता है, काम करने के लिए, खेलने के लिए, it keeps us healthy, strong and protect us from various disease, यह हमें healthy and strong बनाता है, और हमें बहु sources of food, हम हमें food के हमारे दो sources होते हैं, जहां से हमें food मिलता है, first होगा plant और दूसर होगा animal, plant से हमें vegetarian food मिलता है और अनिमल से हमें non-vegetarian food मिलता है, non-vegetarian food में आ जाता है, meat, egg, fish, यह सब non-vegetarian में आता है, और एक चीज़ और है, جो हमें animal से मिलती है, वो है milk, milk is not considered as non-vegetarian, so हम non vegetarian food में meat, egg और fish ही आएगा उसके बाद आता है plant से हमे vegetarian food मिलता है जो उसमें क्या क्या आता है उसमें आजाता है cereals, pulses, fruits, vegetables यह सब चीजे हमें plant से मिलती है और cereals में आ जाता है wheat, rice जैसे हम बचों को बताएंगे जो आप rice खाते हूझ गेहूँ, चावल, यह सब किसमे होते हैं? सीरियल में आते हैं, पल्सीज, डाले होती हैं、 वो सब पल्सीज में आती हैं, उसके बाद जो फ्रूट में हम examples बता सकते हैं बच्चों को एपल, मैंगो, और इंग, बनाइना इस तरह की और vegetables में भी हम जो vegetables खाते हैं आप उसके examples बच्चों को बता सकते हैं कि इस तरह से जो है यह हमें food कहां से provide होता है कहां से मिलता है plant से और animals से उसके बाद जो है हम बच्चों के साथ discuss करते हैं types of food का topic there are three types of food यहाँ पर तीन तरह के types होते हैं food के जैसे first है body building food second है energy giving food and third है protective food body building food क्या होता है the food that help us in building our muscles and bones वो खाना जो हमारे जो हम खाते हैं और जिससे किसके उपर पर बाव पढ़ता है हमारी muscles पे और bones से वो strong होती हैं bones और muscles उनको हम कहते हैं body building food उसके examples है milk, cheese, fish pulses इस तरह से उसके बाद आजाता है energy giving food energy giving food में आजाता है the food that gives us energy जो हमें energy देती है instant energy देती है उसको हम क्या कहते हैं energy giving food कहते हैं जैसे हम शुगर खा के हमें बहुत energy आजाती है घी, butter, इस तरह से ये इसके examples होगी और protective food में आजाता है the food that protects us from disease वो food जो हमें बिमारियों से बचाता है disease से बचाता है वो किसमें आजाता है उसमें क्या आता है fruits और vegetables आते हैं उसको हम कहते हैं protective food उसके बाद friends हम बच्चे के साथ discuss जो करेंगे वो है balanced diet balanced diet क्या होती है कि हम जो खाना रोज खाते हैं उसको हम diet कहते हैं लेकिन जो हम खाना खाते हैं उसमें अगर proteins होता है carbohydrates होते है fats, mineral, vitamins होते हैं तो वो milkर क्या बनाते हैं एक balanced diet proper diet बनाते हैं means कि जो हम खा रहे हैं उससे हमें proper diet हमारे अंदर जा रही है या नहीं जा रही है इस तरह हम बच्चों को balance right का topic बताएंगे उसके बाद आता है कि meal time meal time में हम बच्चे के साथ बताएंगे जो first meal हम सुबा morning में लेते हैं उसको हम breakfast कहते हैं second meal जो होती है उसको हम lunch कहते हैं third meal जो होती है उसको हम dinner कहते हैं और जो हम second meal के बाद शाम को light snack that we eat in the evening जो हम शाम को चाई के साथ खाते हैं उसको हम supper कहते हैं उसके बाद हम बच्चे के साथ discuss करेंगे इस तरह good food habits बच्चों को good food habits बताएंगे कि क्या क्या करने से हम healthy रह सकते हैं wash your hand before and after eating food हमें अपने हाथ दोने चाहिए खाना खाने से पहले और बाद में always eat fresh and clean food हमेशा हमें क्या खाना चाहिए fresh fruit खाना चाहिए और vegetables भी fresh ही खानी चाहिए eat balanced diet हमें proper diet खानी चाहिए हमें वो diet खानी चाहिए जिसमें हर एक मातरा में protein, carbohydrate, fat, minerals यह सब मुझूद हो do not eat junk food हमें junk food नहीं खाना चाहिए chew your food well हमें अपने खाना को जो हम खाते हैं उसको chew करना चाहिए ठीक धंक से उसको chew करना चाहिए eat as much as you require हमें उतना ही खाना चाहिए जितने हमें भूक लगी हो हमें overeating नहीं करनी चाहिए ग्राम सब आ जाता है तो हम इसमें all of these को टिक करेंगे dash gives us vitamin हमें vitamin किस से मिलते हैं fruit से मिलते हैं उसके बाद आता है dash is a vegetarian food vegetarian food इसमें कौन सा है potato a balanced diet consists of protein, fats, carbohydrates इसमें all of these आएगा उसके बाद आता है which of the following food is an energy giving food energy giving food जो है वो है rice filling the blanks with the word in the given box protective street, diet, carbohydrate, energy food gives us dash to work and play food gives us energy energy giving food is rich in carbohydrates dash food is rich in vitamin and minerals protective the food that we eat daily is called diet we should not buy food from street vendors उसके बाद आता है true false we should eat food quickly false food keeps us healthy and strong true we should follow good food habits true a balanced diet is essential for all of us true we should eat junk food false उसके बाद आता है इस तरह से question why is food essential for us वो हम यहाँ पर discuss कर सकते है food is essential for us to live and next what is body building food the food that helps in building our muscles and bones are called the body building food right three energy giving food energy giving food में हम इस तरह से थी ग्जामपल बटर गी शुगर दे सकते हैं what is a balanced diet balanced diet हम बच्चों को यहाँ सी करवा सकते हैं the food that we eat daily is called a diet the diet rich in protein, carbohydrates, fats, minerals and vitamins is called a balanced diet उसके बाद आजाता है right to proper food habits food habits में हम यहाँ से बच्चों को कोई भी to करवा सकते हैं wash your hand before and after eating food always eat fresh and clean food okay friends मेरी वीडियो आपको useful लगी है अपने बच्चों के लिए helpful लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को like, share and subscribe जिरो करेगा thank you thanks for watching